हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Auto Compare के एक और नए एपिसोड में। आज के इस वीडियो में हम लोग आपके लिए कंपैरिजन लेके आए हैं मारुति सुजुकी की डिज़ायर और Honda amaze के बीच में। दोस्तों ये हमारा इस कंपैरिजन पे चौथा एपिसोड है और आज की वीडियो में हम कंपेयर करेंगे ZXI Dzire की जिसकी कीमत है सात लाख इकसठ हज़ार रुपये और Honda amaze की वी पेट्रोल मॉडल जिसकी कीमत है सात लाख तिरपन हज़ार रुपया। इस कंपैरिजन को शुरू करने से पहले कुछ बेसिक सी प्राइसिंग एंड डिटेल्स को जान लेते हैं। मारुति सुजुकी डिज़ायर, दोस्तों ये गाड़ी से पेट्रोल ऑप्शन में आती है, उसमें पेट्रोल में सात वेरिएंट्स आते हैं। इस गाड़ी की कीमत शुरू होती है छः लाख रुपए से और टॉप वेरिएंट की कीमत आठ लाख नब्बे हज़ार रुपये तक जाती है। बात करें होंडा की अमेज, दोस्तों Honda amaze में आपको पेट्रोल और डीजल दोनों का ऑप्शन देखने को मिलता है। पेट्रोल में ये गाड़ी ग्यारह और डीजल में इसमें ग्यारह मॉडल देखने को मिल जाते हैं। गाड़ी की कीमत शुरू होती है छः लाख बाईस हज़ार रुपये से और टॉप वेरिएंट की कीमत जाती है नौ लाख निन्यानवे हज़ार रुपये तक। आइए दोस्तों बढ़ते हैं कंपेयर के तरफ, जिसके बीच में आज हम कंपेयर करने वाले हैं Z X I versus V petrol. शुरुआत करेंगे दोस्तों डिज़ाइन के साथ। डिज़ाइन वाइज दोस्तों दोनों ही सब फोर मीटर की सेडान गाड़ी है, जहां पर हम लंबाई चौड़ाई बूट स्पेस की बात कर लें, जहां पर दोस्तों अगर हम देखें लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई, इन तीनों फैक्टर में अगर हम बात करते हैं तो लंबाई के मामले में दोनों गाड़ी की लंबाई सेम है। चौड़ाई के मामले में आपका जो यहाँ पर डिज़ायर है ये लगभग चालीस एम एम ज़्यादा चौड़ा है एज़ कंपेयर टू अमेज। ऊंचाई के मामले में बात कर ले तो चौदह एम एम ज़्यादा ऊंचा है Dzire as compare to Amaze. तो यहाँ पर हम लंबाई तो सेम है, लेकिन जो चौड़ाई और ऊंचाई है वो आपको डिज़ायर में ज़्यादा देखने को मिलेगी। आपको बूट स्पेस डिज़ायर में 378 लीटर का और आपको अमेज में 420 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको 170 एम एम का देखने को मिलेगा दोनों के अंदर। दोस्तों ये रहा दोनों ही गाड़ियों का डायमेंशन कैपेसिटीज़। आपको कौन सी गाड़ी की लुक पसंद आ रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों बात करें इंजन्स की, दोस्तों आपको सुजुकी की डिज़ायर में देखने को मिलता है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन। ये एक फोर सिलेंडर इंजन है जो कि पावर जनरेट करता है 88.50 bhp का with the torque of 113 newton metre torque. वही बात करें होंडा की अमेज, तो इसके अंदर आता है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन जो कि फोर सिलेंडर का इंजन है। ये इंजन पावर जनरेट करता है 88.76 bhp का with the torque of 110 newton metre torque. तो यहाँ पर टॉर्क आपको तीन एन एम की ज़्यादा प्रोड्यूस करती है डिज़ायर और पावर आउटपुट में लगभग सेम है दोनों गाड़ियाँ। बात करें दोस्तों इंफोटेनमेंट सिस्टम में, दोस्तों आपको स्विफ्ट की Dzire V X I sorry Z X I model में आपको यहाँ पर सात इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है जो कि Android Apple CarPlay support navigation support करती है। चार स्पीकर इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों बात करें होंडा की अमेज वी पेट्रोल के बारे में, तो वी पेट्रोल में कोई ऐसा बड़ा सा टच स्क्रीन डिस्प्ले नहीं आता, इसमें एम थ्री सिस्टम आता है जिसमें चार स्पीकर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इंफोटेनमेंट के मामले में अगर हम बात करें तो yes Dzire is the better choice for you. और अमेज की बात करें तो यार अमेज में यहाँ पर कीमत थोड़ी सी सस्ती है, हो सकता है इसके लिए कंपनी ने ना दिया हो।
बात करें कुछ फीचर्स के मामले तो आपको दोनों ही गाड़ी में हाइट एडजस्ट ड्राइवर सीट देखने को मिल जाता है, automatic climate control, but power window front and rear, engine start stop button, keyless entry, adjustable steering, remote trunk and fuel lid opener दोनों ही गाड़ी में देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्विफ्ट के डिज़ायर में एक एक्स्ट्रा फीचर देखने को मिलता है, वो है रियर एसी वेंट का। अब दोस्तों बात करें हम लोग एक छोटा सा फैक्टर वो होता है माइलेज, जो कि सबसे ज़्यादा पूछा जाता है इस सेगमेंट की गाड़ियों में। दोस्तों माइलेज की बात की जाए तो यहाँ पर आपको डिज़ायर क्लेम करती है पेट्रोल पे 23.26 के एम पी एल का माइलेज, वहीं जो Honda amaze है वो क्लेम करती है 18.6 के एम पी एल का माइलेज। तो यहाँ पे अगर हम पेट्रोल माइलेज की बात कर रहे हैं तो जो डिज़ायर है ये ज़्यादा बेहतर माइलेज देती है एज़ कंपेयर टू अमेज, क्योंकि यार मारुति सुजुकी वालों की एक बहुत पुरानी आदत है, परंपरा चलती है ये कि इनकी गाड़ी भैया माइलेज के मामले में सबसे बेहतरीन होती है। लेकिन एक बात आप नोटिस कर लीजिएगा, अमेज में डीजल मॉडल आता है जिसमें आपको 24 तक का माइलेज देखने को मिल जाता है। खैर हाल अभी हम बात कर रहे हैं पेट्रोल में, तो पेट्रोल में साफ साफ बोलूँ तो डिज़ायर एयर आई की सबसे ज़्यादा अच्छा आपको माइलेज दे देती है। सेफ्टी की बात की जाए यार, जो कि आजकल पूछा जाता है, सेफ्टी के मामले में बात करें तो आपको यहाँ पर सबसे पहले प्लेटफॉर्म के बारे में जान लेते हैं। सेफ्टी में दोस्तों आपको डिज़ायर को बनाया गया है हार्टेक्ट प्लेटफॉर्म कर, जिसको मिले हैं 2 स्टार की सेफ्टी रेटिंग, और जो यहाँ पर Honda amaze है इसको बनाया है एस बॉडी स्ट्रक्चर प्लेटफॉर्म पर, और इस गाड़ी को मिले हैं 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग। तो यहाँ पर सब कुछ दूध का दूध पानी का पानी हो गया, क्या बिल्ड क्वालिटी है क्या सेफ्टी है अब आप जान चुके हैं। कुछ फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको A B S, E B D, central locking, power door lock, child safety lock, 2 airbag, anti theft alarm, side and front impact beam, engine immobiliser, crash sensor, ये वो फीचर है जो आपको दोनों ही गाड़ी में देखने को मिल जाते हैं।
दोस्तों ये जो swift Dzire है इसके अंदर आपको तीन चीज़ें एक्स्ट्रा देखने को मिलती है। पहली है brake assist, E S P and hill hold assist. ये दो चीज़ E S P and hill hold, ये नया चीज़ ऐड किया गया है swift Dzire में। हालांकि इससे सेफ्टी बढ़ तो जाती है, लेकिन अगर एक बार फिर से सेफ्टी रेटिंग में चल जाए तो भैया बहुत अच्छा रहेगा।
तो अगर हम आसान शब्दों में कहें तो यहाँ पर कंक्लूज़न जानने से पहले ऑन रोड प्राइसिंग जान लेते हैं। दोस्तों आपको swift Dzire Z X I पड़ती है आठ लाख साठ हज़ार रुपये की और Honda amaze we petrol पड़ती है आठ लाख बावन हज़ार रुपये की। दोनों गाड़ियों की ऑन रोड प्राइस में लगभग आठ हज़ार रुपये का फ़र्क है। प्राइसिंग ये मैं दिल्ली की बता रहा हूँ, ऑन रोड आपके शहर में एक दो हज़ार कम बेसी हो सकता है। तो आसान शब्दों में कहें, अगर आपको एक माइलेज वाली गाड़ी चाहिए तो उस नज़रिए में डिज़ायर ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इनकी जो माइलेज होती है वो काफ़ी हाई रहती है। कोई भी मारुति सुजुकी गाड़ी बेस्ट इन क्लास माइलेज देती है। बात करें अगर आपको बिल्ड क्वालिटी चाहिए, सेफ्टी चाहिए, तो उस मामले में अमेज़ ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इस गाड़ी को मिले हैं 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सेफ्टी रेटिंग रिजल्ट्स बता रहे हैं।
दूसरी चीज़ दोस्तों लुक होती है यार, लुक आपको कौन सा पसंद आ रहा है, डिज़ायर या अमेज, ये आपके ऊपर मैटर करता है। आपको कौन सा गाड़ी पसंद आ रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इंजन परफॉर्मेंस दोनों का लगभग सेम है, कोई उन्नीस बीस का फ़र्क है, कोई ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं है। यही दोस्तों आज का था ये हमारे कंपैरिजन। अगर आपको ये कंपेयर पसंद आया हो तो मेक श्योर हमारे चैनल Auto Compare कर ले सब्सक्राइब, और भी ऐसी वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल। इस वीडियो को कर दीजिए एक लाइक। Thanks for watching.